फ्रेंड्स का हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है और जो हमारी लाइफ है उसमें आने वाले जो चैलेंजेस होते हैं या लाइफ में जो अप्स एंड डाउन्स होते हैं वो फेस करने बहुत आसान हो जाते हैं अगर हमारे पास एक बहुत अच्छा फ्रेंड्स का सर्कल हो तो। लेकिन कई बार कुछ फ्रेंड्स ऐसे होते हैं जो हमें नहीं समझ में आता कि वो हमारे real फ्रेंड्स हैं या fake friends हैं। कि fake friends अगर हमारी लाइफ में ज़्यादा हो गए तो कहीं ना कहीं वो हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। तो fake friends और real फ्रेंड्स में डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम ये क्लियरली आइडेंटिफाई कर लेते हैं टाइम से कि कौन सा ऐसा पर्सन है जो हमारी लाइफ में real नहीं फेक फ्रेंड है, तो उससे हम कई सारी प्रॉब्लम्स जो इन फ्यूचर क्रिएट कर सकता है वो फेक फ्रेंड हमारी लाइफ में, उससे बच सकते हैं। ये फेक फ्रेंड होते कौन हैं? ये fake friends जो होते हैं, ये फेक मतलब नकली फ्रेंड्स होते हैं। ये रियलिटी में आपके फ्रेंड्स नहीं होते, बट ये प्रिटेंड ऐसे करते हैं कि वो आपके बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं। तो रियलिटी ये नहीं है कि वो बहुत अच्छे एक्टर होते हैं जिसकी वजह से हमें पता नहीं चल पाता कि ये हमारे real फ्रेंड्स नहीं थे। रियलिटी ये है कि वो टाइम टू टाइम हमें साइंस देते हैं कि वो हमारे real फ्रेंड्स नहीं हैं, बट हम उन साइंस को कैच नहीं कर पाते। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे ही साइंस शेयर करूंगी जिनसे आप ये आइडेंटिफाई कर पाओगे कि कौन से फ्रेंड्स जो हैं वो आपके real हैं और कौन से फ्रेंड्स जो हैं आपके फेक हैं। सबसे पहला साइन जो होता है fake friends का वो ये होता है कि वो बैक बाइटर्स होते हैं, कि आप जैसे ही ग्रुप में से उठकर गए तो वो आपकी बुराइयां करनी बाकियों के साथ शुरू कर देते हैं ताकि वो दूसरों को ये बता पाएँ कि वो कितने अच्छे हैं आपसे, या फिर वो आपकी जो पर्सनल बातें हैं वो दूसरों के साथ शेयर करते हैं। जैसे कि आपने उनके साथ कोई सीक्रेट शेयर किए हैं तो वो उनको बाकी सबके साथ शेयर कर देते हैं। And in most of the cases जिससे भी उसने वो बात की होती है कहीं ना कहीं से किसी भी चैनल के थ्रू वो बात आप तक पहुंच जाती है। तो ऐसे फ्रेंड्स आपके साथ सिर्फ इसलिए होते हैं ताकि वो आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में और बातें आपके अंदर से निकाल सकें और वो दूसरों को जाकर उसके बारे में बता सकें। कुछ फ्रेंड्स ऐसे होते हैं जो कि आपके स्टाइल को कॉपी करते हैं, जैसे कि आपके ड्रेसिंग सेंस को कॉपी करेंगे, आपके हेयर स्टाइल को कॉपी करेंगे। मतलब आप ये देखोगे कि आप कुछ भी नया ट्राई करो, कुछ भी नया खरीद कर लेकर आओ, वो सेम टू सेम वैसी चीज़ ही खरीद कर लेकर आते हैं, सेम टू सेम वैसे ही अपना भी स्टाइल चेंज करते रहते हैं। तो एक तो ये होता है कि हमें अपना फ्रेंड बहुत अच्छा लगता है तो इसीलिए हम वो वाली चीज़ें करने लग जाते हैं, हम उससे इंस्पायर्ड हैं या हमें अच्छा लगता है कि हम सेम टू सेम उसकी जैसी चीज़ करें। लेकिन फेक फ्रेंड कौन है वो हम इससे पता करते हैं कि जब वो आपकी कॉपी करेगा, आपके जैसी सेम टू सेम चीज़ें लेकर आएगा, आपके स्टाइल को कॉपी करेगा, तो वो कभी भी आपको ये बताएगा नहीं या आपको ये शो नहीं करेगा कि ये चीज़ उसने आपसे इंस्पायर होकर करी है। जो आपका real फ्रेंड होगा वो आपको बता देगा कि मुझे तेरी ये चीज़ बहुत अच्छी लगी थी, मुझे तेरा ये स्टाइल बहुत अच्छा लगा था, इसलिए मैंने भी ये वाला स्टाइल करवा लिया। तूने ये चीज़ खरीदी थी, मुझे बड़ी अच्छी लगी, इसलिए मैंने भी खरीद ली। लेकिन जो फेक फ्रेंड है वो ये शो करेगा कि उसे तो पता ही नहीं था कि आपने भी ये चीज़ पहले ली हुई है, या उसने तो ध्यान ही नहीं दिया कि आपने भी ये स्टाइल करवा रखा था अपना। तो जो fake friends होते हैं उनको कहीं ना कहीं माइंड में पता होता है कि आप उनसे बेटर हो, वो आपसे बेटर बनना चाहते हैं, आपको बाईपास करना चाहते हैं, इसीलिए वो सेम आपके वाली चीज़ें करते हैं ताकि वो आपके सेम लेवल पर आकर धीरे धीरे आपको क्रॉस कर सके। एक बहुत बड़ा साइन ये भी होता है फेक फ्रेंड का कि वो अपनी जो Personal Growth से रिलेटेड बातें हैं, जो भी सक्सेस से रिलेटेड बातें हैं, जो भी वो स्टेप्स ले रहा है अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, चाहे प्रोफेशनली चाहे पर्सनली, वो उसको आपसे छुपा कर रखते हैं। वो उन बातों को आपसे शेयर नहीं करते। जो real फ्रेंड्स होते हैं उनको बहुत जल्दी होती है कुछ नया जैसे ही वो सीखते हैं उनको लगता है कि वो अपने फ्रेंड्स के साथ उस बात को जाके शेयर करें। Fake friends उसको छुपा कर रखते हैं क्योंकि वो चाहते नहीं है कि आपको वो बात पता चले, कि उनको ये लगता है कि कहीं आप भी वो सारी चीज़ें ना कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि उनके ग्रो करने से पहले आप ग्रो कर जाओ, इसलिए वो वो सारी बातें छुपा कर रखेंगे ताकि वो छुपते छुपते ही आपको बाईपास कर सके। Real फ्रेंड्स आपको अपने साथ लेके आगे बढ़ना चाहेंगे, fake friends कभी भी आपको अपने साथ लेकर आगे नहीं बढ़ना चाहेंगे। कुछ फ्रेंड्स ऐसे होंगे जो आपको कभी भी कॉल नहीं करते, कभी भी आपकी किसी कॉल का जवाब नहीं देते, आपके मैसेज में भी हाय हेलो का जवाब हाय हेलो तक ही देते हैं, आप जितना पूछो बस उतने का रिप्लाई करते हैं और उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। कभी-कभी तो वो आपकी बातों का रिप्लाई भी नहीं करते। लेकिन जब उनको ज़रूरत होती है किसी बात की, जब उनको कुछ चाहिए होता है, किसी तरह की हेल्प चाहिए होती है, तो वो एकदम से आपकी लाइफ में एंटर करते हैं और वो ऐसे प्रिटेंड करते हैं कि वो तो आपके बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बिजी रहने की वजह से वो आपके साथ बात नहीं कर पा रहे थे या आपसे मिल नहीं पा रहे थे। तो एक आध बार ऐसा होता है तो ठीक है, लेकिन अगर आप ये देखो कि कोई एक फ्रेंड है जिसका सेट पैटर्न ही यही है कि वो जब उसको कोई नीड होती है तो वो आपके पास आता है और उसके बाद वो गायब हो जाता है, आपकी फ्रेंड लिस्ट से बहुत दूर दूर तक गायब हो जाता है, आपको कभी भी ज़रूरत पड़े तो वो कभी भी अवेलेबल नहीं होता आपकी हेल्प करने के लिए, तो वो तो सबसे बड़ा फेक फ्रेंड है, वो तो बिल्कुल भी real फ्रेंड नहीं है। कुछ फ्रेंड्स ऐसे भी होते हैं जो कि हमें इमोशनल पंचिंग बैग की तरह ट्रीट करते हैं। इमोशनल पंचिंग बैग मतलब जब भी उनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है, वो किसी इमोशनल सिचुएशन से गुजर रहे हैं, वो इमोशनली वीक सिचुएशन में है, तो वो हमें कांटेक्ट करते हैं, हमारे पास आते हैं और हमारे साथ वो सारी प्रॉब्लम है, जो भी उनकी फीलिंग्स हैं, वो शेयर करते हैं। तो ये अच्छी बात है कि कोई आपके पास आता है आपकी एडवाइस लेने के लिए जब वो इमोशनली वीक सिचुएशन में हो, तो ये अच्छा होता है कि आप किसी की हेल्प कर पाते हो। लेकिन वो फेक फ्रेंड कैसे है और आपको अवॉइड क्यों करना है उसको, कि अगर आप ये देखो कि एक पर्सन सेम तरह की प्रॉब्लम लेके आपके पास आता है, आप उसको हर बार एक एडवाइस देते हो जिससे आपको लगता है कि उसकी सिचुएशन बेटर हो सकती है, उसकी लाइफ बेटर हो सकती है, वो और वो बोलता भी है कि मुझे आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और मैं आपने जो जो बातें बताई हैं इसको अब अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करूँगा। फिर उसके बाद थोड़ा टाइम निकलता है, वो पर्सन फिर आपके पास आ जाता है और वो फिर उसी तरह की बातें आपसे कर रहा है और बहुत ज़्यादा इमोशनली वीक फील हो रहा है। तो आपको ये लगता है धीरे धीरे कि आप उसको जो भी एडवाइस देते हो या जो भी आप उसको बोलते हो वो उस बात को मानता तो है नहीं। तो ऐसे फ्रेंड्स जब उस सिचुएशन से बाहर निकलते हैं तो वो आपको बिल्कुल भूल जाते हैं, वो आपकी दी गई एडवाइस को भूल जाते हैं, वो आपकी की गई बातों को भूल जाते हैं, आपके जो भी आपने उनको सपोर्ट किया था वो उसको बिल्कुल भूल जाते हैं और वो आपको फिर उस टाइम पे इग्नोर करते हैं बाकी सारे पीरियड में। अगेन then जब उनकी लाइफ में कोई इमोशनली वीक सिचुएशन होती है तो वो फिर से आपके पास आते हैं और ये शो करते हैं कि आप उनके बहुत अच्छे फ्रेंड हो। तो ये ऐसे फ्रेंड्स जो सिर्फ टाइम टू टाइम इसीलिए आते हैं कि वो आपको इमोशनली वीक सिचुएशंस में एक पंचिंग बैग की तरह यूज़ करें, तो उन फ्रेंड्स को भी हमें अवॉइड करना चाहिए। वो हमारी मेंटल हेल्थ के लिए भी ज़रूरी है और हमारा टाइम भी सेव होता है इससे। फिर आते हैं ऐसे फ्रेंड्स जो आपसे जेलस होते हैं, आपकी अकम्प्लिशमेंट्स, आपकी सक्सेस, आप लाइफ में कुछ भी अचीव करो उससे उनको खुशी नहीं मिलती, एक्चुअली उनको खुशी नहीं मिलती, but still they will pretend कि वो बहुत खुश हैं आपकी सक्सेस से। तो आप डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकते हो कि भी आ, कोई असली में खुश हो रहा है कि कोई वैसे ही झूठ मूठ का के कॉम्प्लीमेंट दे रहा है और असली में अंदर से वो जेलस है। आप उनके आईज़ में देखो, आप उनकी फीलिंग्स और इमोशंस को अगर थोड़ा सा टेंशन पे करोगे तो आपको समझ आएगा कि कोई आपको एक्चुअली कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, कोई वाकई में खुश है या वो सिर्फ प्रिटेंड कर रहा है और एक्चुअल में वो ये जानना चाह रहा है कि ये जो आपको अकम्प्लिशमेंट मिली है, ये जो आपको सक्सेस हो गए हो, आपको जो भी आपकी अचीवमेंट है वो आखिर मिली कैसे है, वो प्रोसेस क्या था, वो पता चल जाए। मतलब उसका फोकस इस बात पे कम होता है कि आपने क्या अचीव किया है, लेकिन उस प्रोसेस को जानने में उसका फोकस कुछ ज़्यादा हो जाता है। कहीं ना कहीं वो आपको ये शो करता है कि उसको यकीन ही नहीं हो रहा कि आप ये चीज़ अचीव कर सकते थे। इट मीन्स कि वो आपका फेक फ्रेंड है। जेलस फ्रेंड्स का साइन एक ये भी होगा कि आपकी जब भी कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी जिसको लेके आप बहुत खुश होगे, आप उनके साथ जब शेयर करोगे तो वो आपको कॉन्ग्रेचुलेट भी नहीं करते। और उसका रीज़न होता है कई बार कि ओहो ध्यान ही नहीं रहा, कई बार होता है कि हम थोड़ा कहीं और ज़्यादा बिजी थे, या फिर वो ऐसे प्रिटेंड करेंगे कि ये तो कोई बहुत बड़ी बात ही नहीं है जिसको लेके तुम इतना खुश हो रहे हो। तो वो आपके real friends नहीं है, क्योंकि जो real friends होते हैं वो आपकी खुशी में आपसे ज़्यादा खुश होते हैं, वो आपकी अचीवमेंट्स को आपसे ज़्यादा सेलिब्रेट करते हैं। एक fake friends वो भी होते हैं जो आपको बाकी सारे सर्कल से आपके दूर कर देते हैं धीरे धीरे।
वो ऐसे करते हैं कि वो जब भी आपके साथ बैठते हैं वो किसी ना किसी आपके फ्रेंड की आपके साथ बुराई करते हैं। तो धीरे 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 क्या होता है कि आपके मन में बाकी सारे जो लोग हैं उनके लिए एक अलग इमेज बननी स्टार्ट हो जाती है। आपको वो ये बताते हैं कि भी ये भी पर्सन अच्छा नहीं है, वो भी पर्सन अच्छा नहीं है, वो ऐसा है, उसका नेचर ऐसा है। तो वो कोशिश करते हैं कि वो आपको धीरे धीरे सबसे दूर कर दें और सिर्फ वो ही आपके क्लोज फ्रेंड रहें। तो ये फ्रेंड्स जो होते हैं धीरे धीरे आपको तो बाकी सबसे दूर कर देते हैं, लेकिन खुद सबके क्लोज रहते हैं। आप हैरान हो जाते हो देखकर कि ये जो मुझसे इतनी बातें कर रहा था ये दूसरे पर्सन के बारे में, ये खुद इसके साथ इतना क्लोज कैसे है। तो ये वाला जो साइन है ये बहुत बड़ा साइन होता है Fake Friends का, जो आपके सामने कुछ और होते हैं, दूसरों के सामने कुछ और होते हैं। कुछ फ्रेंड्स ऐसे होंगे जो आपको गलत आदतों की तरफ ड्रैग करके लेके जाएंगे। वो आपकी जितनी भी अच्छी हैबिट्स हैं उनको ऐसे बोलेंगे कि ये तो ये तो ऐसी कैसी हैबिट्स तूने पाल रखे हैं, ये कोई अच्छी बातें नहीं हैं, और कूल लगने के लिए तो ऐसा करना होता है, कूल लगने के लिए तो हमें पार्टीज़ में जाना चाहिए, कूल लगने के लिए तो हमें स्मोकिंग करनी चाहिए, कूल लगने के लिए तो दो चार गर्लफ्रेंड्स होनी चाहिए, दो चार बॉयफ्रेंड्स होने चाहिए। तो ये जो नेगेटिव तरफ आपको ड्रैग करके लेके जाएंगे, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को आपको लगेगा कि ये हाई करने की कोशिश कर रहे हैं, बट एक्चुअली अगर आप अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड रखो, आपको अवेयरनेस रहे आपकी कि क्या सही है क्या गलत है, उसमें आप डिफ्रेंशिएट कर पाओ, तो आपको समझ में आएगा कि ये जो कुछ ऐसे फ्रेंड्स होंगे जो आपको हमेशा गलत आदतों की तरफ पुश करेंगे। आप ड्रिंक नहीं करते हो, वो आपको फोर्स करेंगे कि आप ड्रिंक करो, और इसके लिए आपको वो ये शो करेंगे कि आप तो बहुत ही ऐसे ही मतलब अनकूल हो कि आप ड्रिंक नहीं करते, आजकल तो ट्रेंड है कि ड्रिंक करना चाहिए। ऐसे फ्रेंड्स को अवॉइड करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उन वो खुद तो गिरेंगे ही गिरेंगे कुएं में, वो आपको भी खींच के लेके जाएंगे कुएं में गिराने के लिए। ना कहना सीखो ऐसे फ्रेंड्स को, और अगर वो नहीं समझते हैं तो इट्स बेटर कि आप उस फ्रेंडशिप को वहीं पे एंड कर दो। आई होप कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका सर्कल बहुत सारे real फ्रेंड्स से भरा हुआ होगा और Fake Friends उस सर्कल के बाहर हो जाएंगे। इनकेस आपने मेरे वीडियो को आज पहली बार देखा है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।